Mangalam institute के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। कैसे बच्चों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे और आपका जो बोस का board of open schooling and skill education का जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, आज हम उसी पे चर्चा करने वाले हैं। बड़ा ही ब्रेकिंग न्यूज़ है ये आपके लिए, क्योंकि एग्ज़ाम आपका कब होगा और कई बच्चों को कंफ्यूज थे कि सर एग्ज़ाम कब होगा या डेट कब आएगी या क्या करना होगा। तो आज एक विशेष वीडियो लेके आया हूं मैं आपके लिए। और जो हमारे पुराने छात्र हैं, एक बार वो एकदम कंसंट्रेट हो, जो हमारे यहाँ एडमिशन लिए हैं उन बच्चों की अगर हम बात करें तो एकदम सतर्क हो जाए, खासकर उन बच्चों के लिए है। और कुछ ऐसे बच्चे जिन्हें नहीं पता है कि किस तरीके से एग्ज़ाम कर होना है, उन सारी जिन जानकारियों को हम आज इस वीडियो के द्वारा आपको बताने वाले हैं। तो एकदम पूरी तरीके से कंसंट्रेट हो जाइए। और मैं आपको बता दूं, मैं अथराइज यहाँ पे सेंटर है Mangalam Institute का बोस के द्वारा, और सारी जानकारियाँ मैं आपको देता रहूँगा। यदि आपके संपर्क में कोई भी बच्चा हो जिसे आ, समस्या आ रही हो या कोई कुछ बच्चा पूछना चाह रहा हो तो मेरा नंबर है nine two six four nine two four three eight six, ये हमारा नंबर है। और इस नंबर पे आप एकदम जो है कोई भी बात पूछ सकते हैं। कोई एडमिशन अगर आपके समस्या है तो आप वहाँ भी, कोई समस्या है तो वहाँ भी अपने बात को आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान ये रखना है कि एग्ज़ाम के लिए सबसे पहले मैंने एक, इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाया था उस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया था कि आपको किस तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा। खासकर जो टेंथ के बच्चे हैं और ट्वेल्थ के बच्चे हैं, ट्वेल्थ में जो बच्चे पीसीबी लिए हैं या पीसीएम में जो लिए हैं मैथ जिनका सेशन है, उन लोगों को असाइनमेंट लिखना अनिवार्य है। 20 नंबर का ये असाइनमेंट होगा और ये आपको बीस, 20 से 22 मार्च तक प्रयास करिए कि इसको लिख लीजिए। और क्योंकि 24 के बाद एक पोर्टल ओपन होगा स्टूडेंट जोन में, ठीक है ना, वहाँ पे उस जोन में आपको क्या करना होगा, आपके द्वारा जो एडमिट कार्ड्स होंगे, सॉरी आपके द्वारा जो असाइनमेंट आपने लिखा है उस असाइनमेंट को आपको पीडीएफ बना के, मैं फिर से कह रहा हूँ, आपको पीडीएफ बनाना है और उस पीडीएफ को बना के आपको जो है अपलोड करना होगा पैनल पे, बोर्ड के पैनल पे, ठीक है ना। ये सभी बच्चों के लिए उसमें गाइडलाइन ये है कि फर्स्ट पेज पे आप अपना नाम लिखेंगे, उसके बाद वहाँ का अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर लेटेस्ट जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा उस नंबर को लिखना है। और उसके बाद दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ आपको ध्यान ये रखना है कि प्रत्येक जो है असाइनमेंट पे अंतिम पेज पर आपका साइन होना अनिवार्य है, साइन होना अनिवार्य है, डेट भी मेंशन होना चाहिए और तभी आपका 20 नंबर का ये जो 20 20 नंबर के आपके पाँच पेपर होंगे, मतलब कुल 100 नंबर होगा आपका, इसका नंबर आपको मिलेगा। ठीक है, तो इसको पूरी जिम्मेदारी से करना है। जो बच्चे नहीं किए हों वो तेज़ी से कर ले, क्योंकि लापरवाही खतरनाक हो सकता है, क्योंकि एग्ज़ाम आपके सर पे है और एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है 18 APRAIL से। मैं फिर से कह रहा हूँ, कब कराया जाएगा? 18 APRAIL से। उन सारे पॉइंट्स के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, आपसे एक एक बिंदुओं पे चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले ये आपकी वेबसाइट है बोस की board of open school and skill education के लिए। यहाँ पे आपका जो टाइम है, टाइम अगर 10 A M to 6 P M, यदि आप बोर्ड में बात करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ये आपको बोर्ड दिखाई देगा। ये मैं जो है थोड़ा सा हाईलाइट कर रहा हूँ, इसको आप देख लीजिएगा। इस नंबर पे आप जाके वहाँ पे अपना फ़ोन कर सकते हैं यदि आपको कोई असुविधा हो तो, ठीक है। बाकी यदि कोई समस्या हो तो आप हमसे भी जानकारी ले सकते हैं। और contact at the rate board bosse dot A C dot in ये आपका जो है ईमेल एड्रेस है, यहाँ पे भी अपना जो है कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखना है। रिकॉग्नाइजेशन अप्रूव्ड ये सारी चीज़ें के बारे में मैंने पहली वीडियो बता दिया है। जो बच्चे नए हैं उनके लिए है कि किस तरीके से एडमिशन लेना चाहिए, वो जाके यहाँ पर अपना सर्च कर सकते हैं, अप्रूवल वगैरह सारी चीज़ें देख लें। मैंने पहला वीडियो बना दिया है। जो बच्चे नया जानकारी चाहते हैं वो जाके इससे ले लेंगे। और अक्टूबर में फिर से एग्ज़ाम होगा। जिन बच्चों का एग्ज़ाम छूट गया है वो या किसी वजह से एडमिशन नहीं ले पाए हैं इस बार, वो अपना एग्ज़ाम कब करा ले जाएंगे? अक्टूबर के महीने में फिर से एग्ज़ाम होगा। तो उसकी प्रक्रिया इसी महीने के जस्ट बाद स्टार्ट हो जाएगी, मई से यहाँ तक ही स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसा रहेगा हम आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान यहाँ पे रखना है, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं कि आ, कुछ खास बातें जो आपके एग्ज़ाम के लिए हैं। ऑनलाइन स्टडी मटेरियल, आप जाएंगे बोस की वेबसाइट पे तो वहां से आपको ऑनलाइन स्टडी मटेरियल में आपको ऑनलाइन कोर्स मटेरियल आपको मिल जाएगा। जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, step by step procedure to access online study material के बारे में, तो यहाँ पे वेबसाइट जाएंगे, राइट कॉर्नर पे और यहाँ पे आपको सारी वो चीज़ें आपको दिख जाएंगी जो आपका स्टडी मटेरियल देखेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे जब, तो क्लिक करने के बाद आपको सारा यहाँ पे एन आई ओ एस के द्वारा जो है इनका मिलेगा, आपको सारा नोट्स वगैरह यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो एक बार जाके आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि नोट्स स्टडी मटेरियल सारे लगभग वही हैं, ठीक है। तो जिन बच्चों को देखना चाहिए वो जाके देख लेंगे, ठीक है। और बाकी अपने आपका जो सिलेबस है वहाँ जाके नोट कर लीजिएगा। सिलेबस के एक बार अच्छे से तो पूरा रिवाइज कर लीजिएगा जो आपके एग्ज़ाम के लिए आगे लगा हुआ है, ठीक है ना। मैं लगातार लेके अपडेट आता रहता हूँ, खासकर बोस एग्ज़ाम के लिए। तो जो बच्चे फर्स्ट टाइम हैं हमारे चैनल पे, उन वो लोग लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि स्टूडेंट जोन पे चलेंगे तो यहाँ पे आप भी जाके देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको कैसे कैसे यहाँ पे आपको बुक देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको वीडियो बुक थोड़ा सा मैं दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए आपके डिस्क्रिप्शन लर्नर बुक हैं, कौन कौन से हैं। यहाँ पे आप जाएंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये पांच सब्जेक्ट से आपका पेपर होने वाला है, ठीक है ना। और यहाँ पे जो है बुक के साथ साथ अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो भी जाके एक बार देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि और कुछ रिसोर्स हैं, वहां पे भी आप जाके देख सकते हैं। एग्जामिनेशन की असाइनमेंट के बारे में मैंने सारी जानकारी है, मैंने इसके पहले मैं दे चुका हूं, ठीक है। सभी लोग अपना असाइनमेंट लिख लीजिएगा, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बनाया था। जो बच्चे आज तक नहीं लिखे वो जाके ज़रूर देख लें। असाइनमेंट टॉपिक की बात करें, एग्जामिनेशन का जो टॉपिक है वो भी मैंने बता दिया था। तो आज हम इस वीडियो में केवल इस बात की चर्चा करेंगे कि एग्ज़ाम की गाइडलाइन क्या है, एग्ज़ाम की गाइडलाइन क्या है, एक एक चीज़ को थोड़ा सा पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो board examination of secondary and senior secondary students के लिए है ये, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक एक चीज हम बताते चलेंगे और उसको आपको लेके समझते चलना है, ठीक है। एक एक चीज जिस जो जिनको नहीं पता है वो जाके वेबसाइट भी देख लेंगे और यहाँ पे अपनी सारी चीज़ें देख लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपसे बता दूं कि यहाँ पे जो सब्जेक्ट है, क्या जो सब्जेक्ट है आपका, उसमें आपको एग्ज़ाम देना है। Dear student, examinations for secondary and senior secondary courses will be held in hybrid online and offline format with MCQ. किस फॉर्मेट में होगा?
एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, मतलब चार ऑप्शंस होंगे और इन चार ऑप्शंस में आपको एक प्रश्न आपको चुनना होगा और उसी के द्वारा आपका एग्जाम होगा। ये तीन घंटे का समय होगा। ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए कुल आपको तीस तीन घंटे का हावर्स आपको मिलेगा। और सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन और सेकेंडरी एग्जामिनेशन दोनों परीक्षाएँ 18 APRAIL 2024 से स्टार्ट होंगी, ठीक है। इसके बाद हम टाइमिंग की बात करें तो टाइमिंग सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन का जो टाइमिंग है 9 ए एम से 12 पी एम तक होगा, मतलब सुबह के 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगा, 12 बजे तक होगा। और new paper are also scheduled, कुछ पेपर ऐसे हैं, कुछ फी, फी, कुछ पेपर ऐसे हैं जो 2 से 5 में भी हो सकते हैं, मतलब 2 बजे दोपहर से, ठीक है। तो टाइमिंग और timing for secondary examination will be form from 2 P M to 5 P M के बीच में आपका एग्जाम होगा। सेकेंडरी एग्जामिनेशन की बात हो रही है। सीनियर सेकेंडरी वाले जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनका एग्जाम सुबह के टाइम होगा, ठीक है। You will need a smart device, आपके पास क्या होना चाहिए, एक स्मार्ट डिवाइस होना चाहिए। Gadgets of gadgets for appearing in the examination, जैसे कि आपके पास क्या हो, कंप्यूटर संबंधित आपके पास डेस्कटॉप हो या लैपटॉप हो या स्मार्ट मोबाइल फ़ोन के साथ साथ कैमरा होना अनिवार्य है। You will also need in an uninterrupted strong internet connection आपका बहुत ही अच्छा होना चाहिए और अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी बैकअप, आपके साथ आपके पास बिजली का बहुत ही अच्छा बैकअप होना चाहिए। मान लीजिए लाइट कट जाती है तो उसका भी व्यवस्था आपको बना के चलना है। मोबाइल से कर रहे हैं तो आप चार्ज कर लीजिएगा, लैपटॉप से कर रहे हैं तो वो भी चार्ज रखिएगा, या आपके घर में इन्वर्टर जहाँ पे हो वहाँ पे आपको बैठ के एग्ज़ाम देना है। और ये एग्ज़ाम की सबसे खास बात कि आप अपने घर से इस परीक्षा को दे सकते हैं, ठीक है ना। Without all these you will not be able to appear in the examination. अगर ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो आप परीक्षा नहीं दे पाएंगे। All student will have first registered themselves for the examinations by the accessing, accessing link. ये आपको लिंक दिया जाएगा और इसी लिंक के द्वारा ये आपको फर्स्ट रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करना होगा, उसके बाद इसका आपका एग्जाम होगा। The registration link will be open from first April, first of April to twelve P M and to sixty, जो है sixteenth of April twelfth midnight twenty four तक ये आपका रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन होगा।
क्योंकि उसके बाद आपका 18 तारीख के एग्जाम होगा, ठीक है ना। प्लीज़ इंसर्ट क्या करना है आपको डिटेल में, without any mistake as your phone number will be verified through OTP। आपका सबसे पहले जब आप यहाँ पे इंसर्ट करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड करना चाहिए, वो ओटीपी के द्वारा होगा ना। Phone number registered once with one student can not be registered again. अगर एक बच्चा रजिस्टर्ड है तो फिर से वह रजिस्ट्रेशन अगेन नहीं कर सकता। Enter all the detail the like registration number आपको डालना होगा, नाम क्या है, फ़ोन नंबर क्या है और date of birth as in Bosch student panel properly. Kindly remember your phone number after registration. तो यहाँ पे ये सारी चीज़ों के बारे में आपको कर लेना है, ठीक है ना। The mock test and both examination will be held on the following link. और मैं आपको बता दूं, ये जो आपको नीचे लिंक दिखाई दे रहा है, इस लिंक पे जैसे कुछ बच्चे हैं कि सर कैसे एग्ज़ाम देना है, तो यहाँ पे जाके एक मॉक टेस्ट आप अपना प्रैक्टिस सेट आपका एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है, बोर्ड के द्वारा बहुत ही अच्छा कदम है ये कि यहाँ पे आप जाके मॉक टेस्ट दे सकते हैं ताकि एग्ज़ाम में आप कोई गड़बड़ी ना करें, ठीक है। इसके बाद दूसरे पेज की तरफ चलते हैं। मान लीजिए पासवर्ड मॉक टेस्ट की ये आ, सभी के लिए कॉमन है। In order give mock test test और examination you will have to enter your registration number, या इसी को एनरोलमेंट नंबर भी कहेंगे। Registered mobile number which mention for registration pass की pass will be six digit unique की आपको मिलेंगे और की pass key of the each subject paper will be display displayed in your student panel. आपके स्टूडेंट पैनल जो होगा उसी पे सारे पेपर जितने भी पेपर होंगे उनके वहाँ पे आपको एक की दिखाई देगा, वो छः नंबर का होगा, ठीक है। बिफोर फिफ्टींथ ऑफ APRAIL 24 के पहले। In the case if pass key is not there for any of the latter pair, it will be displayed in the your student panel 4 to 5 before that particular paper. जो आपका 4 से 5 दिन स्टूडेंट पैनल का जो पेपर चलेगा, ये आपको पर्टिकुलर पेपर उसके पहले आपको कौन सा होगा ये आपको समझ में दिखता रहेगा, ठीक है ना, कि किस डेट पे कौन सा एग्जाम है। It is compulsory to register yourself for examination के लिए आप अपने आप को रजिस्टर कर दीजिएगा। और no candidate No candidate will be strictly allowed to give mock an exam without registration. बिना आप रजिस्ट्रेशन के अपना कोई भी जो एग्ज़ाम है वो नहीं कर पाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि admit card will be available on student panel around ninth of APRIL, 9 APRAIL 2024 को ये आपको एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाए, करा दिया जाएगा। और सॉरी, एडमिट कार्ड आपका मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से आप जाके एक, आप इसको अपलोड कर लेना है। Kindly note that for first descriptive questions you will have to write and down the answer in the threshold sheet and uploaded the same with the concerned question. Even sheet should have your registration number on the top along the name of the paper and date. किस परीक्षा में कौन सा एग्जाम देंगे ये आपको, आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। In the case of the any query and doubt genuine troubling like login issue और सर्वर इशू you can contact. यदि कोई भी समस्या होती है एग्जाम के समय तो आप तुरंत रिप्रेजेंटेटिव एडमिशन कम्युनिटी के जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे उनको तुरंत आपको फ़ोन करना है। वो अगला वीडियो में आपको बता दूंगी कि यदि कोई समस्या है तो आपको क्या करना होगा, ठीक है। इसके बाद board of open school and skill education के द्वारा कुछ स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले आपको क्या करना है, check the schedule of examination. सबसे पहले आपको अपना एक ए फोर साइज पेपर लीजिए और इस, उस ए फोर साइज पे, पे, पेपर पे आपको क्या करना है कि जाके वहाँ पे आप जिस तारीख को आपका एग्ज़ाम होगा उस तारीख को वो सारी, आ, सारी इन्फॉर्मेशन अपने ए फोर साइज पेपर लिख ली लीजिए कि किस एग्ज़ाम को कौन सा एग्ज़ाम होने वाला, डेट वगैरह और विथ सब्जेक्ट, कोई गड़बड़ी नहीं करना है कि ऐसा ना हो कि आपको कोई भी एग्ज़ाम छूट जाए। इसके बाद आपको क्या करना है, check the schedule of examination carefully and check your device and gadget. आपका जो भी गैजेट यूज करें वो अच्छा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कोई पुराना फ़ोन हो और आप उसी पे करें और एग्ज़ाम टाइम कोई गड़बड़ी सड़बड़ हो जाए तो ये ठीक नहीं है। तो सच कुछ अच्छे कंडीशन में हो ये आप पहले चेक कर लीजिए। इंटरनेट कनेक्शन अच्छा ना हो, होना चाहिए। So down all the instant messaging tools जैसे स्काइप और M S N, Google Talk etcetera ये इंस्टॉल होने चाहिए। Email program can be conflict with examination portal app पे ये आपका एग्ज़ाम होगा।
और यहाँ पे मोबाइल के इतिहास की बात करें तो ये डेस्कटॉप पे आपको दिखना चाहिए। At the beginning of the examination click link only once to launch the examinations and doubling clicking can lock the examination को आप लॉक कर लेंगे। कहने का मतलब ये है कि एग्जामिनेशन के लॉन्च के समय वंस केवल एक बार क्लिक करेंगे शुरुआती में और double click can lock the examination, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको दिखेंगी, तो वहाँ पे सारी प्रक्रियाएं बताई जाएंगी, ठीक है ना। इसके बाद आपको क्या करना है, log in properly through link, जिस जो लिंक आपको मिलेगा उस पर आपको ले जाके लिंक करना है, वो सारी चीज़ें मिलेंगी, ये ऑटोमेटिकली लॉग ऑफ हो जाएगा। If you choose to use a smartphone please advise to fix it up stand and do not change its orientation throughout the examination. तो ये आपको थोड़ा सा एग्जाम देख लें, जब एग्जाम दे रहे हैं तो केवल एग्जाम देना है, कोई और चीज नहीं करना है। No candidate will be allowed to log in for examination after 30 minutes of time of commencement of examinations के समय जी 30 मिनट्स के बाद आप एग्जाम में लॉग इन करते हैं तो आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे। और ब्राउज़र या ऐप के द्वारा एग्ज़ाम होगा। ये फ़ोटो प्रॉपर यूनिफॉर्म या ये entire dress upload same the save clicking, ये सारी चीज़ें आपको दिखनी चाहिए, ठीक है ना। और मैं आपको क्या करना है कि phone front camera is mandatory है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये कि फ्रंट का कैमरा आपका चलना चाहिए। आपके पास कोई बहाना नहीं चलेगा कि आप जो है फ्रंट कैमरा आप किसी तरीके से जो है बंद नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। वो बराबर कंटिन्यू वर्किंग होता रहेगा, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं कि कैमरा के यदि आपने लैपटॉप में है तो लैपटॉप का कैमरा आपको यदि नहीं है तो उसको आप अरेंज करा लीजिए। Click on next button to save answer, then you will get the next questions automatically, ठीक है। During the examination you will under the surveillances, you are advised not more away from the your sitting position, not discussed anybody. आपको किसी तरीके से किसी भी रूप में फिजिकली या वर्बली आपको बात नहीं करना है, ठीक है ना। Unfair practice in the, uh, this type of examination, if, if you are found to be engaged in FM, ठीक है, तो your examination liable to cancel. तो यदि आप किसी तरीके से कोई बदमाशी करते हैं तो आपका एग्जाम कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। और फाइनल सबमिट होने के बाद आपका ये माना जाएगा कि आपने एग्ज़ाम दे लिया है। इंटरनेट यदि आपका लॉस्ट हो जाता है तो common examination hand does not resume the complications of the, आपके पेपर का जो कॉम्प्लिकेशंस होगा वो आपका रिज्यूम कर दिया जाएगा। You will have to download and your answer and sheet sheet It is email ID appear at the time of submission. Submission के समय क्या करना होगा कि आपका जो ईमेल आईडी है वो दिखना चाहिए, ठीक है ना। रीड द लैपटॉप, स्मार्टफोन और manually properly consulting the same, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको देख लेना है। In the case there is any discrepancy in the admit card then the inform executive following the sheet of the exam में आपको ये सारी चीज़ें आपको बतानी रहेगी, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं कि एग्ज़ाम डेट शीट क्या है। एग्ज़ाम डेट शीट पे थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि एग्ज़ाम किस बच्चे का कब किस तारीख को होगा, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि एग्ज़ाम किनका कब है, ठीक है ना। एग्ज़ाम की बात करें तो ये देख लीजिए कि ये बोर्ड के द्वारा है। इकोनॉमिक्स का पेपर है 9 से 12 पीएम पर 18 APRAIL को। जो लोग नोट नहीं किए हैं ये यहाँ से नोट कर लेंगे। मैथमेटिक्स 9 से 12 पीएम पे 19 APRAIL को होगा। बायोलॉजी 20 APRAIL को होगा ना सुबह के टाइम, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा, सीनियर सेकेंडरी का एग्जाम है, ठीक है। हिंदी की बात करें तो 9 से 12 है और इंग्लिश का पेपर 9 से 12 ये भी 23 APRAIL को। सोशियोलॉजी की बात करें तो 9 से 12 ये 24 APRAIL को, फिजिक्स 25 APRAIL को, केमिस्ट्री 26 APRAIL को और बिजनेस स्टडीज जो बच्चा कर रहे हैं उनका 9 से 12 होगा 27 APRAIL को। अकाउंटेंसी की बात करें तो इनका भी 9 से 12 APRAIL को होगा। ज्योग्राफी की बात करें तो 9 से 12 30 APRAIL को होगा। Home science family communities studies में 9 से 12 ये भी फर्स्ट मई को। पॉलिट्री का सेकेंड मई को एग्जाम होगा। हिस्ट्री का भी 3 मई को। कंप्यूटर डिजिटल लिटरेसी और कंप्यूटर साइंस 4 मई को होगा, ठीक है। और introductions of law and law justice governance ये सारी चीज़ें पाँच चार मई को होंगी। और टूरिज्म टूरिज्म 6 मई को होगा। साइकोलॉजी 7 मई को होगा, ठीक है ना। फिजिकल एजुकेशन एंड योगा की बात करें तो ये भी आपका 8 मई और उसके बाद 9 मई को आपको पूरी तरीके से आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो फूड प्रोसेसिंग फर्नीचर जो बच्चे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले हैं तो वो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि उनका कब हो रहा है। बायोलॉजी 20 APRAIL को, ठीक है। और मैथ का जो पेपर है वो 19 तारीख को है। हिंदी का पेपर आपका 22 को होगा। इंग्लिश का इंग्लिश का नहीं नहीं इंग्लिश का जो है 23 को, हिंदी का 22 को और फिजिक्स का पेपर 25 APRAIL को और 26 को केमिस्ट्री का, और उसके बाद आप इसको देख लेंगे, ठीक है ना, ठीक है।
चलिए कुछ और चीज़ें देख लेते हैं और क्या है बचा। एग्जामिनेशन का डेट शीट क्या है ये मैंने बता दिया, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों को आपको देख लेना है। यदि कोई कंफ्यूजन हो तो आप हमसे चैट कर सकते हैं, कोई कंफ्यूजन हो तो, ठीक है। तो आज के लिए इतना है। यहाँ पर आईडी कार्ड मिलेगा और ये आईडी कार्ड में आपको सारे के सारे रजिस्ट्रेशन नंबर, ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है और इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको अपने कॉपी पे आपको लिखना है और जो एग्जामिनेशन के समय आपको जो दिखेंगे यही सारी चीज़ें आपको लिखना होगा। यही रजिस्ट्रेशन नंबर है जो आपको लिंक कराना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में। तो आज के लिए बाय बाय बच्चों, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, धमाकेदार मिलते रहिए, ठीक है ना। जो बच्चे नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन का बेल आइकन दबा दें ताकि इनको करियर गाइडेंस से रिलेटेड सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और स्वस्थ रहिए।